नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel Tractorkarvan पर। आज हम बात करेंगे swan agro rotavator की, जो खेती के काम को आसान बनाने में बहुत मददगार साबित हो रहा है। आज हम बात करेंगे इसके 5 फीट से लेकर 8 फीट तक के सभी swan agro rotavator के मॉडल। हम इसके विस्तार से रिव्यू करेंगे। हम इस वीडियो में जानेंगे पीटीओ के बारे में, गियरबॉक्स के बारे में और ब्लेड्स के बारे में। आपके tractor के हिसाब से कौन सा रोटोवेटर सही रहेगा और आप कौन सा रोटोवेटर ले सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की यह वीडियो। सबसे पहले बात करते हैं swan agro के 5 फीट वाले रोटोवेटर की। रोटोवेटर की बनावट की और डिजाइन की, तो ये रोटोवेटर काफी मजबूत है और टिकाऊ मटेरियल से बना हुआ होता है, जो इसे लंबे समय तक चलने वाला बनाता है। बात करें इसकी ब्लेड्स की और पावर कैपेसिटी की, तो इसमें लगभग 36 ब्लेड लगी हुई होती है, जो इसे 30 से लेकर 40 हॉर्स पावर वाले tractor से आसानी से ऑपरेट किया जा सकता है। 5 फीट वाले रोटोवेटर में एल टाइप के ब्लेड्स का उपयोग किया गया है, जो मिट्टी की सतह को समान रूप से काटने और उसे मिलाने में सक्षम है। पीटीओ और गियरबॉक्स की बात करें तो 5 फीट वाला रोटोवेटर में 540 आरपीएम का पीटीओ स्पीड सपोर्ट होता है। इसमें सिंगल स्पीड गियरबॉक्स दिया गया है, जो सरल और प्रभावी संचालित सुनिश्चित करता है। गियरबॉक्स की विशेषता यह है कि इसकी कम रखरखाव के साथ लंबे समय तक काम करता है। इसे मिट्टी की खुदाई और मिलावट के लिए बहुत प्रभावी है। तो चलिए अब हम इसी के दूसरे मॉडल की ओर चलते हैं, वो है swan agro rotavator के 6 फीट वाला मॉडल। अब बात करते हैं 6 फीट वाले मॉडल की। इसके ब्लेड्स और पावर कैपेसिटी की बात करें तो इसमें 42 ब्लेड्स होती है, जो इसे 40 से लेकर 50 HP वाले tractor से आसानी से ऑपरेट किया जा सकता है। इस मॉडल में सी टाइप्स के ब्लेड उपयोग होते हैं, जो मिट्टी की गहराई को बेहतरीन कटाई और मिक्सिंग के लिए जाने जाते हैं। ये ब्लेड ज्यादा वजन और ज्यादा दबाव को संभालने में सक्षम होते हैं, जिससे कठोर मिट्टी में भी ये अच्छा प्रदर्शन करता है। पीटीओ और गियरबॉक्स में इसमें 540 आरपीएम पीटीओ स्पीड होती है, लेकिन इस मॉडल में डुअल स्पीड बॉक्स दिया गया है, जो इसे आप अलग अलग प्रकार की जुताई के लिए गियर शिफ्ट कर सकते हैं। अब चलिए हम इसके अगले मॉडल की ओर बढ़ते हैं। तो ये है 7 फीट वाला रोटोवेटर। इस रोटोवेटर की बनावट और डिजाइन की बात करें तो ये रोटोवेटर 48 ब्लेड के साथ आता है। इसमें 50 से लेकर 60 HP वाले tractor से के साथ ऑपरेट किया जा सकता है। इस मॉडल में ब्लेड की संख्या और चौड़ाई बढ़ जाती है, जिससे यह और भी बेहतर मिट्टी की जुताई कर सकता है। 7 फीट वाले रोटोवेटर में एल और सी टाइप के ब्लेड का कॉम्बिनेशन होता है, जिससे यह विभिन्न प्रकार की मिट्टी में अच्छी तरह से काम कर सकता है। बात करें इसके पीटीओ और गियरबॉक्स की, तो 7 फीट वाले रोटोवेटर में 540 आरपीएम और 1000 आरपीएम के पीटीओ का ऑप्शन मिलता है। इसमें हैवी ड्यूटी गियरबॉक्स होता है, जो कठोर और कठिन मिट्टी में बेहतरीन प्रदर्शन देता है। यह मॉडल हर प्रकार की मिट्टी में काम करने में सक्षम होता है। किसी भी प्रकार की मिट्टी में यह आसानी से चल सकता है। तो अब हम बढ़ते हैं इसके अगले मॉडल की ओर। ये मॉडल है swan agro rotavator का 8 फीट वाला मॉडल। अंत में बात करते हैं swan agro के 8 फीट वाले रोटोवेटर की। 8 फीट के रोटोवेटर में 54 ब्लेड्स होते हैं और इसे 60 से लेकर 70 हॉर्स पावर वाले tractor से ऑपरेट किया जा सकता है। इस मॉडल में सी टाइप्स ब्लेड्स होते हैं, जो कठोर मिट्टी में और बड़े क्षेत्र की जुताई के लिए बेहतर माना जाता है। यह ब्लेड मिट्टी की गहराई में जाकर उसे मुलायम करता है और उर्वरक शक्ति को भी बढ़ाता है। बात करें इसकी पीटीओ की, तो इसे में गियरबॉक्स के बारे में भी, तो इस रोटोवेटर में 540 आरपीएम और 1000 आरपीएम दोनों पीटीओ स्पीड उपलब्ध है। इस गियरबॉक्स में मल्टी स्पीड है, जिसे tractor की पावर के अनुसार ऑपरेट करना बहुत ही आसान होता है। गियरबॉक्स की मजबूती इसे अधिक समय तक चलने योग्य बनाती है। यह मॉडल बहुत बड़े क्षेत्र में कुशलता से काम करता है, भारी मिट्टी में भी बेहतरीन परिणाम देता है। तो दोस्तों, ये था swan agro rotavator का 5 से लेकर 8 फीट तक के सभी मॉडल, जिसमें हमने पीटीओ के बारे में और गियरबॉक्स के बारे में और ब्लेड्स के बारे में चर्चा की। उम्मीद है आपको यह जानकारी काफी पसंद आई होगी। आप इसे अपने खेती के लिए सही रोटोवेटर चुनने में मदद मिलेगी। अगर आप swan agro rotavator की कीमत जानना चाहते हैं तो नीचे दी गई लिंक पर
या हमारे दिए गए कॉन्टैक्ट नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं। उससे हमारे प्रतिनिधि आपको रोटोवेटर की सही कीमत बता देंगे।
अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें और हमें बताएं कि आपको ये रोटोवेटर कैसा लगा। तो चलिए मिलते हैं जल्द ही अगली वीडियो में। धन्यवाद।